तपस्या से अर्थ है धर्रों को तोड़ना अपने और गरहस्थ से अर्थ है धर्रों में जीना गारहस्थे से जो तातपर होता है वो होता है कि तुम धर्रों के भीतर जी रहे हो धर्रा माने दिवारे तुम दिवारों के भीतर जी रहे हो धर्रे तोड़ने में कश्ट है धर्रों में जीने में उससे भी तो ज्यादा कश्ट है ये कह रहा हूँ तुम सही कश्ट चुनो न और बात कम ज्यादा के भी उतनी नहीं है धर्रों में जीओगे तो कश्ट बनाई रहेगा भड़ता जाएगा धर्रों को तोड़ने का कश्ट जेलोगे तो कश्ट कम होता जाएगा सही कश्ट चुनो सही संगति की कीमत चुकाओ सब तोड़ दोगे अगर उन लोगों के साथ जी रहे हो जिन्होंने तोड़ा है फिर तुम्हें भी याद आएगा कि ऐसे भी तो जीया जा सकता है और अगर दिन रात उन्हीं के बीच रहा है जो बंधनों से राजी है तो बंधन तोड़ने का ख्याली क्यों आएगा सुसंगति में जीयो और सुसंगति में जीने की कीमत अदा करनी पड़ती है वो कीमत अदा करो जब तुम्हें संसार मौका देता है तरक्की का भोगत भौतिक तरक्की का तब तो तुम नहीं कहते कि हम जहां के हैं वहीं रहेंगे घर छोड़ के चला गया था और घर माने माता पिता नहीं किस परिवार की बात कर रहा है पूछो तो MBA के लिए या पैसे के लिए हम घर परिवार देश सब छोड़ने को राजी होते हैं कि नहीं होते हैं पर सत्य के लिए तुम से कह दिया जाए कि थोड़ा दरा छोड़ करके कहीं और पहुँच जाओ तो तुम कहोगे अरे समाज तो वही रहेगा ना कैसे छोड़ दें ये बात मेरी समझ से बाहर की है अमेरिका में कितने भारती हैं इस वक जरब बताना कितने हैं मिलियंस में तादाद हो गई है उनकी अगर मेरा अनुमान सही है तो तीस लाग क्या असपास होंगे और वहाँ कहे के लिए जाते हैं लोग एक बहतर भौतिक जीवन के लिए ठीक या ग्यान के लिए ग्यान के लिए भी जाते हैं पढ़ाई के लिए जाते हैं भौतिक पढ़ाई के लिए तो इन चीज़ों के लिए तुम अपने समाज छोड़ने को तयार हो जाते हो, होते हो की नहीं होते हो पर सत्य के लिए और शान्ति के लिए और त्रिप्ति के लिए तुम कहते हो समाज तो वही रहेगा न जो है यह जितने गए थे यहीं से गए जितने भी है वहाँ पंद्रा लाक तीस लाक लोट के आये क्या तो उन्होंने तो वास्ताओं में समाज छोड़ दिया वहीं के हो गए, किसी का ग्रीन कार्ड हो गया, किसी ने तुहां की नागरिक्ता भी ले ली, सब हो गया उन्होंने तो वास्ताओं में छोड़ दिया और वो कभी कहने नहीं आते हैं कि समाज कैसे छोड़ दे हम करदा लुम करको करको कर दो